गुद्वर्णिंग दोस्तों कल जो न्यूस आया था जी एस्टी का कि वहाँ पे 28 परसंट बढ़ रहा है गेमिंग इंडेस्ट्री पे ऑनलाइन इंडेस्ट्री है उस पे भी और उसके बाद में जो नेक्स आया था कि जो पी वीर के लिए अच्छा है जो 5 परसंट का जी एस यहाँ पर benefit लेगा कि वहाँ पर तोड़ा वही रखेगा और वहाँ से प्रॉफिट बनाने का कोसिस करेगा और आज दूर रिजल्ट भी है TCS और HCL तो उसका भी चार्ट हम यहाँ पर देख लेते कि आज यहाँ पर यह कैसे trade कर सकता है supporter resistance कौन सा है तो यहाँ पर start करते है आज तो पहला जो हमेरा stock है यहाँ पर वह है HCL tag मैंने रखा है तो यहाँ पर क्या था कि लास्ट टाइम हमें जब डिसकस किया था यह consolidation zone में चल रहा था अब यहाँ पर इसने क्या है यह trend line था उसका इसने continuation breakdown दिया है अब हमें पहले इसका support देखना है यहाँ से जब Fibonacci लगाते हैं तो यह आप कहाता है 50% यहाँ पर retracement जहाँ पर जिस जगह पर hold यह आए अगर आज यहाँ पर इसी जगह पर hold कर जाता है और result है जहाँ पर कुछ खास इतना result का expectation market में अभी नहीं चल रहा है पर क्या पता वहाँ पर कुछ surprise आ गया तो यहाँ से आपको इस level के उपर कहीं पर खुलता है 1132 के उपर तो आपको एक up move भी देखने को मिलेगा उस time क्या होगा कि यह end pattern में complete होगा और आपका target यहाँ पर 1245 से भी उपर जा सकता है तो result के trade के लिए अगर trade करते हो तो कभी भी option trade करो तो ध्यान में रखना है कि आपका hedge होना चीए अगर right opening होके यहाँ से low के नीचे जैसे sustain करने लगता है आप short कर सकते हो यह फिर दिरे दिरे करके यहाँ पर आएगा support लेने के लिए तो काफी अच्छी से जगह पर यहाँ पर यह hold कर रहा है second है delta यहाँ पर इस level से काफी अच्छा सा इसका selling को आ रहा था अब इसको हमें देखन है यह level से कि यहाँ तक आएगा यह तो जो हमारा 50% यहाँ पर है जो हमारा support बनेगा क्योंकि इस time भी यहाँ पर resistance था तो यह support का काम करेगा तो अगर कोई भी गिरावट आती है और हम यहाँ पर opening होता है 240 के नीचे तो फिर हम को एक fall देखने को मिलेगा हम यहाँ पर target लेक है तो फिर यहाँ से आप buy के लिए देख सकते हो TCS यहाँ पर अच्छी चीज क्या है कि इसने low यहाँ पर लगाना यानि lower low जो low बनता था यहाँ पर वो stop हो गया है और यह जो trend line निच्चे से आ रहा था यह trend line में ने इस जगह से यहाँ पर draw किया है तो उसी जगह के आसप support लेने आएगा इस जगह पर support लेके hold करता है तो फिर next जो हमारा bounce आएगा वो हम यहाँ पर यह जो एक trend line बनेगा हम इसको trend line लेते हैं यहाँ से जैसे bounce आएगा वो यहाँ पहले आएगा consolation करके जब breakout देगा तब आपका target 33.72 आएगा तो यह level के लिए ध्यान में रखना PVR जो हमने last time मेरा जो group है वहाँ पर मैंने cover किया था जब यहाँ पर यह level के आसपास था तब मैंने यहाँ पर buy दिया था और काफी अच्छा सा एक यहाँ पर moment देखने को मिला था अब भी हम यहाँ पर ध्यान में रखना है कि यह level के उपर निकलता है 1446 के उपर तो आपको एक अच्छा सा मोह यहाँ तक मिल सकता है 1560 तक के लिए तो 1500 काउंट करके चल सकते हो यानि कि 60 पॉइंट आपको यहाँ पर की और एक मोह मिलेगा तो इसके लिए तैयार है ना और काफी अच्छा सा वॉल्यूम भी बड़ा था तो आज भी हमें एक मोह उपर की साइड मिल चार्ट होगा क्योंकि एक IT कमनी है वह भी गेमिंग इंडस्ट्री में है तो उसको मुझे यहाँ पर देखना है कि वहाँ पर वह कैसा चार्ट है तो प्लिस कमेंट में जरू लिखना वह कौन सी कमनी है मैं बुल गया हूँ तो दोस्तों मेलते हैं ने वीडियो में थैंक्य टेक केर बाइ